Thomas Hobbes Thomas Hobbes जो है वो 1588 में England में पैदा हुए थे उनके mythology बहुत सारे factor से influence थी जो नोन अपनी life में experience करें है सबसे पहला आता है उस कहना है English Civil War उस time पे जस time पे war हुई थी उस time पे वो adult life जो ही रहे थे अपनी और ये basically war जो थी वो पार्लेमेंट की supporter और royalist मतलब जो मोनागी की supporters की बीच में हो दी थी तो उनकी बीच में Civil War हुई Second आता है scientific revolution scientific revolution से हम समझता है कि वो scientific method का यूज करने के लिए आते थे क्योंकि वो गैलरीयों से बहुत जादा inspired थे उनकी theory से specially उनकी motion theory थी mechanism वाई थी वो उन्होंने अपने जो thoughts दियो उन्होंने merge कर एक तरीके से हम कह सकते हैं Third आता है absolute sovereign absolute sovereign का मतलब यहां पर है कि sovereign जो monarch होगा उसके पास absolute powers होंगी मतलब की जो लवियाथन बुक थी उनकी बहुत famous book है जो के अंदर उन्होंने बात social contact थी जो जिसके अंदर दिया है और absolute sovereign का thought उन्होंने उसके अंदर दिया है अब उनकी बुक्स पर आता है तो उनकी सबसे famous book थी लेवियाथन जो कि 1650 में होई थी और 51 में वो publish होई थी फिरतर दी सीवे, दी कॉर पे, dialogue of common laws ये कुछ famous books है उनकी जो नोने लिखी human nature human nature के बार मैं नोने बताया कि जो उनकी गैलियों की motion या matter theory जो थी उससे relate करके उनोने अपने human nature के बार में बताया उनने का जैसे universe जो है matter से बना है वैसे इनसान, एक human being जो है वो भी material body से बना है उसका mind जो है उसका brain जो है वो matter से control होता और जो matter है उसके दो emotion होते है जो हमाई mind के अंदर होता है एक है appetite और दूसरा है aversion अगर हमें Hobbes का nature मतलब human nature पढ़ना है सबसे पहले हमें जानना होगा Galileo ने क्या कहा है motion के matter के बार में उन्होंने कहा है universe जो है matter उसके अंदर होता है matter से बना है universe और matter पार्टिकल से बना है जो हमेशा motion में होते है और जो सबहलता कोई जब तक कोई external force उस पर न लगे तो वो सबहलती नहीं है ऐसे उन्होंने कहा है कि human behavior वो human mind से control होता है मतलब human mind से बना है जो है वो पार्टिकल से बना है जो हमेशा motion में होता है हमारे mind में दो motion है मतलब brain के अंदर दो motion होता है एक appetite दूसा aversion जो हमारे brain को control करते है तो appetite का मतलब क्या pleasure seeking अब हमने human nature तो पढ़ लिया human उस time पे कौन से natural state में भारा था हम अब वो पढ़ेंगे state of nature और उसमें कौन से natural rights है उस time पे वो हम पढ़ेंगे तो state of nature उने बोला state of war की condition को कि state of nature hobs का जो है वो state of war की condition को describe करता है कि हमने बताया कि यह भी दो motions होता है दो emotion थे human brain के अंदर human के अंदर एक था appetite दूसर था aversion तो यहां पर बताया गया है वो change जो है continuous चलती है competition बढ़ता रहता है जब मुझे उसमें बताया गया है कि pain को avoid करना और pleasure sicker जो है वो एक इंसान है तो appetite चाहता है तो hobs की state of nature में basically यह बोला गया है कि इंसान जो है वो appetite चाहता है मतलब ऐसी चीज़े ऐसा desire उसकंदर जो उसे pleasure दे उसको satisfy करे उसकी needs को fulfill करे वो pain को avoid करता है तो यहां पर वो change चलती है अब मैं एक state of nature रहर्यू में एक इंसान हूँ मुझे चाहिए कि मुझे सिर्फ और सिर्फ satisfaction मिले pleasure मिले मैं ऐसे चीज़े करो दूसरे इंसान को भी यही चाहिए तो हर एक इंसान की यही ख्वाश होगी अब में पास एक ही चीज़ है और लड़ने वाले इतने सारे है तो जाही से बात है कि जब लड़ाई होगी competition होगा desires, conflict के लिए तो अब conflict और बढ़ती जाएगी जो हर कोई जो है वो try करेगा कि वो ऐसे चीज़ों को satisfy करे उसके desire को तो इसमें क्या होगा conflict होगी competition होगा तो state of war अभी तो हुई कि situation इतनी खराब होगई कि लोग लड़ने लगे आपस में security life की होने लगी और insecurity ही आगे जाके reason बनेगा social contact का जो लोग करेंगे आपस में तो insecurity of life बहुत increase हो गया अब दूसरी बात की state of nature में कोई morality concept नहीं था, कुछ अच्छा कुछ सही बुरा, सही गरत कुछ भी नहीं था, मैं अपनी life को secure करने के लिए कुछ भी कर सकती हो दूसरा है right of self preservation, right to life यहाँ पर हम कह सकते हैं कि इसका मतलब यह है, मतलब की में पस अपने आपको बचाने के लिए कुछ भी करने का अदिकाल था, अगर मैं Hobbs के state of nature की बात करूँ तो Hobbs ने कहा है कि natural right वहाँ पर क्या था right to life का अब हमने human nature पर लिया हमने state of nature, natural rights पर लिया अब आता है social contact थियो दिपे तो जहुती क्यों पड़ी social contact करने के ऐसा क्या था, reason क्या है इसके बीचे तो हमने बताया कि natural rights जो उनके पास था, जो कि था right to life का right, वो ही insecure था तो उसकी security के लिए अपने आपको बचाने के लिए उनने क्या करा, social contact करा क्योंकि life वहाँ पर जो मैंने human nature बताया कि उसे सिर्फ pleasure सिकर बोला गया desire बोला गया, power को पाने का तो उनकी life जह है nasty हो गई थी short हो गई थी कि कि उनके पास से life को बचाने के लिए कोई जरिया ही नहीं था तो उनने social contact करने की सोची अब आता है terms or conditions मतलब अगर मैं social contact कर रही हो तो क्या terms or conditions तो कुछ होंगी जारी सी बात आप contact करता है तो terms or conditions तो लगती है तो यहाँ पर भी यही जीज थी पहली term or condition क्या थी people transfer all powers to monarch या for sovereign except right to self-preservation right to life के अलावा आप सारी powers और अपने सारी rights जो हैं वो monarch को सोच रहे हैं सबसे पहली condition दूसरा कि सबको इस contact को obey करना होगा, सबको मानना होगा और तीसरी बात कि इस से इस contact से क्या मनेगा एक absolute sovereign state का origin होगा, उसका establishment होगी मतलब आप अपने सारी rights monarch या sovereign को दे रहे हैं लेकिन सिर्फ एक right के लावा सारी powers आप उसको दे रहे हैं अब आता है कि conditions पता चल गए reason पता चल गया तो इसका result क्या हुआ, social contact का result क्या होता है, अब हम वो जानेंगी तो पहला point है creation of commonwealth या state state का origin यहाँ पर बता गया कि इस तरीके से हुआ second है था establishment of absolute sovereign या monarch मैंने भी बताया कि आप absolute sovereign establishment कर रहे हैं और तीसरी बात right of self-preservation जो बताया कि एकलोता right लोगों के पास होविन natural state के बार जोने social contact करा उसके इंदर के रहे गया कि सिर्फ एक right के लावनों ने सारी powers जो है वो मना को दे दी और वो right क्या था right to life का last point आथा criticism इस theory का criticize भी तो करेंगे हर theory में कुछ सही कुछ आपको अलग चीज़े मिलेंगे तो पहला criticism यह बनता है कि Hobbs ने human nature के बार में जो बताया उसकी सिर्फ bad side या एक evil side बताई human nature जो है appetite उस जादा मानता है और avoid करता है pain तो यह एक point बन सकता है criticism का दूसरी बात कि कोई moral standards ही नहीं है उनके natural state में जो कि हमने बताया कि desire सिकर था उसे सिर्फ और सिर्फ ऐसे चीज़ों से लगाफ था जो उसकी pleasure को पूरा करे तो कोई morality नहीं थी सही गलत का उनने पता ही नहीं था तीसरी बात आती है इन practical approach contact की यह कहा गया कि मतलब जब लोग इतने जादा उलजे हुए थे अपने desire को fulfill करने के लिए तो उन्होंने ऐसी सोच कैसे रख ली कहिना कहिए यह approach जो है सोचल कोंटक्ट थेयोरी पे थाइंक यू अगर आपको पसंदा आया तो प्लीज चलर को subscribe करें वीडियो को like करें और comment करें और share करें